नमस्कार, वंदे मातरम। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Disha Agriculture Academy कानपुर के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। सो गाइज, आज फाइनली जो है एग्ज़ाम एएफओ का कंडक्ट हो चुका है, उसकी सटीक और ऑथेंटिक कट ऑफ आपके बीच में लेके आ चुका हूं। बहुत ही सटीक और कई सारे विद्यार्थियों पर सर्वे पर आधारित ये कट ऑफ है। होप करता हूं कि जो मैं आपको बताने वाला हूं इतनी ही कट ऑफ जाएगी। आपका क्या स्कोर है, वीडियो एंड होने के बाद में आप कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर हमें ज़रूर रिप्लाई देंगे। बता दें आपको IBPS SO की जो कट ऑफ है बहुत ही शानदार और ऑथेंटिक है। फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट दोनों की एनालिसिस पर आधारित कट ऑफ है और ख़ास तौर पर ये कट ऑफ जो बताने जा रहा हूँ, कट ऑफ इससे ज़्यादा कतई नहीं जाएगी, तो आप लोग वीडियो पर एंड तक जरूर बने रहिएगा, ठीक है। तो IBPS SO की कट ऑफ क्या रह सकती है, ABC, ABS, SC ST, handicapped, general, OBC, इन सभी की कट ऑफ भाई क्या रह सकती है, हम लोग वन बाई वन करके चर्चा करते हैं। पहले हम लोग जानेंगे कि 2021 में कट ऑफ क्या रही थी, खासतौर पर फील्ड ऑफिसर की कट ऑफ कितनी रही थी, एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर की। हम सभी जानते हैं इंग्लिश 25 नंबर की होती है, रीजनिंग 50 और जनरल अवेयरनेस 50 का। इसमें जो 2021 की कट ऑफ की गाइस मैं बात कर रहा हूँ, 2021 की कट ऑफ की, इसमें आप देख लो जो S C, S T, O B C, P W D वाले हैं, इनकी रीजनिंग की तीन दशमलव दो पाँच नंबर, जनरल अवेयरनेस यानी मैथ की गई थी 5.25, वहीं पे इंग्लिश की कट ऑफ चार दशमलव सात पाँच नंबर गई थी किसकी, ई डब्ल्यू एस या फिर जनरल कैंडिडेट की। रीजनिंग में गई थी छः फाइव जीरो और जनरल अवेयरनेस में गई थी 9। तो ये कट ऑफ थी 2021 की, लेकिन अब पेपर हो चुका 2023 का, तो 2023 की सटीक कट ऑफ क्या रह सकती है हम लोग जानते हैं। ये बिल्कुल सटीक और सच्चा सर्वे है। खास तौर पर एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर की कट ऑफ कितनी जा सकती है हम लोग जान रहे हैं। अब हम बात करेंगे कि एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर की कट ऑफ कितनी रह सकती है। So guys, agriculture field officer की कट ऑफ क्या रह सकती है हम लोग जानते हैं। देख लीजिएगा, मैथ 25 का और रीजनिंग भी 25 नंबर की है यहाँ पे। सो गाइज, अगर हम लोग बात करेंगे जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की, जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिक वीकर सेक्शन, इन विद्यार्थियों के कट ऑफ में कोई ज़्यादा अंतर नहीं होता है। अर्थात जो ये कैंडिडेट होंगे इनकी इंग्लिश में कट ऑफ कितनी जाएगी जनरल वालों की, या फिर ओबीसी या ईडब्ल्यूएस, इनकी इंग्लिश में कट ऑफ जाएगी कितनी भाई जाएगी, इनकी इंग्लिश में जाएगी 4.25।
यानी चार दशमलव दो पाँच या चार, इतने अगर आपके अंक इंग्लिश में हैं, आप जनरल ओबीसी और इकोनॉमिक वीकर सेक्शन ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी में आप आ रहे हो तो आप इजीली क्वालिफाई कर जाओगे इंग्लिश में। वहीं पे मैथ में आपका स्कोर होना चाहिए एट पॉइंट टू फाइव और रीजनिंग में आपका होना चाहिए एट प्लस। यानी कटाप की अगर हम बात करें तो इंग्लिश में आप चार दशमलव दो पाँच आपका होना चाहिए, मैथ में आपका आठ पॉइंट टू फाइव होना चाहिए, रीजनिंग में आठ प्लस नंबर आपके अगर हैं तो आप जनरल ओबीसी और इकोनॉमिक वीकर सेक्शन इन तीनों की कटाप को आप आसानी से क्वालिफाई कर जाएंगे। अब हम बात करेंगे कि एससी कैटेगरी के जो अभ्यर्थी उनकी कटाप कितनी रह सकती है। एससी में एक यहाँ पे कम हो जाएगा, लगभग तीन पॉइंट टू फाइव हो जाएगा एससी। एसटी या हैंडीकैप्ड विद्यार्थी उनकी कटाप इंग्लिश में रहेगी तीन दशमलव दो पाँच, मैथ में उनकी कटाप लगभग रहेगी छः पॉइंट छः पॉइंट फाइव, साढ़े छः के समथिंग। वहीं पे रीजनिंग में कटाप रहने वाली है आपकी छः प्लस, रीजनिंग में कटाप रहने वाली छः प्लस, यानी इंग्लिश में जो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस की कटाप रहेगी four point two five, math में रहेगी eight point two five, reasoning में रहेगी एट प्लस। वहीं पे हम बात करेंगे एससी कैटेगरी के जो अभ्यर्थी हैं, इंग्लिश में रहेगी three point two five, math में सिक्स पॉइंट फाइव, रीजनिंग में सिक्स प्लस। ये तो आपकी सब्जेक्ट वाइज कटाप हो गई आपको प्री क्वालिफाई करने के लिए, लेकिन जो ओवरऑल कटाप बनेगी उसकी अब हम बात करेंगे। अगर ओवरऑल कटाप की हम बात करेंगे जिसमें विद्यार्थी मेंस एग्जाम के लिए सेलेक्ट किए जाएंगे, तब कटाप क्या रहेगी ओवरऑल एग्जाम की। ये तो मैंने सब्जेक्ट वाइज आपको बता दी कि इतने अगर सब्जेक्ट में नंबर आपके हैं, इंग्लिश में इतने हैं, मैथ में इतने हैं, रीजनिंग में इतने हैं, तो आप इजीली क्वालिफाई कर पाओगे प्री एग्जाम्स को सब्जेक्ट वाइज। लेकिन टोटल कटाप में भी आपको आना बहुत ज़रूरी है। तो ये खास और पर्टिकुलर जो कटाप है एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर की कटाप है, एएफओ की ये कटाप है। अगर आप वही बात आती ओवरऑल हम लोग कटाप की बात करेंगे, ओवरऑल ओवरऑल कटाप की हम बात करेंगे, जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के जो विद्यार्थी इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के अभ्यर्थी हैं उनकी कटाप कितनी रहेगी आपको बता देता हूं। उनकी कटाप जो है, अगर विद्यार्थी फील्ड ऑफिसर की मैं बात कर रहा हूं पर्टिकुलर, इनका स्कोर थर्टी से थर्टी एट के बीच में अगर है तो वो पक्का क्वालिफाई कर जाएंगे। ये कटाप रहेगी जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस की। वहीं पे हम बात करें एससी एसटी और हैंडीकैप के विद्यार्थी, अगर इनके मार्क्स 22 से 32 के बीच में अगर आ जाते हैं, 22 से 32 नंबर के बीच में इनके मार्क्स आ जाएंगे, अर्थात 25 प्लस अगर नंबर आ रहे हैं तो बेटा आप जो है 100% आप जो है प्री क्वालिफाई कर जाएंगे। ये ओवरऑल कट ऑफ है, अभ्यर्थी का कुल स्कोर होना चाहिए, वास्तविक स्कोर क्या है। अगर आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस में आते हो तो आपका 30 से 38 नंबर है। कहने का मतलब अप्रॉक्सीमेट मोटा मोटा आपको बता दें वही 34 के समथिंग। अगर हम अप्रॉक्स निकालेंगे तो 34 जाएगा और इसका निकालेंगे हम लोग तो कितना हो जाएगा भाई 27। यानी अगर आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस में आप हैं और आपके 34 नंबर के आसपास अगर आप स्कोर पा रहे हो तो आप आसानी से क्वालिफाई कर जाओगे। वहीं आप एससी एसटी हैंडीकैप विद्यार्थी अगर 27 के दायरे में आ रहे हो तो भी आप क्वालिफाई आसानी से कर जाओगे। ये पर्टिकुलर एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर की कट ऑफ है। बाकी IT officer, marketing, HR है ना, इन सभी की कट ऑफ हम दूसरे वीडियो में लेके आएंगे। फिलहाल इस वीडियो में यहीं तक। अब आपको ये कमेंट करके बताना है कि आपका स्कोर क्या रहा। जो भी फ्रेंड नए हो मेंस एग्जाम के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन तैयारी कराई जाती है। आज की वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।